हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel educated bharat में। दोस्तों आज की वीडियो में हम रोमन साम्राज्य के Top 50 One Liner Question and Answers देखने वाले हैं। इससे पहले के वीडियो में हमने रोमन साम्राज्य के MCQs कंप्लीट किए। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिए, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। और यहाँ पर आपको इसी टॉपिक के वन लाइनर क्वेश्चंस मिलने वाले हैं जो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो प्लीज वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, रोम के इतिहास के स्रोत सामग्री को कौन-कौन से तीन वर्गों में विभाजित किया गया है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा पाठ्य सामग्री, प्रलेख अथवा दस्तावेज और भौतिक अवशेष। ये तीन, अ, वर्गों में विभाजित किया गया है रोम के इतिहास की स्रोत सामग्री को। नेक्स्ट देखिए, रोम साम्राज्य में कौन-कौन से प्रदेश शामिल थे? तो उत्तर हो जाएगा यूरोप का अधिकांश भाग, पश्चिमी एशिया और उत्तरी अफ्रीका का एक बहुत बड़ा भाग। मतलब देखिए यहाँ पे यूरोप, एशिया और अफ्रीका तीनों ही आ रहे हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कौन सा साम्राज्य था जो तीन महाद्वीप में फैला हुआ था, तो वो कौन सा था? रोमन साम्राज्य। आपको ये याद रखना है। रोम तथा ईरान के साम्राज्यों को क्या चीज अलग करती थी? तो सही उत्तर हो जाएगा भूमि की एक संकरी पट्टी जिसके किनारे फरात नदी बहती थी, दोनों साम्राज्यों को अलग करती थी। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए रोम तथा ईरान के साम्राज्यों के बीच कैसे संबंध थे? तो रोम और ईरान के बीच आप आपस में प्रतिद्वंदी थे। अपने इतिहास के अधिकांश काल में वे आपस में लड़ते रहे थे। ठीक है, इनके बीच कंपटीशन चलता था, ये आपको याद रखना है। और आ, अधिकांश काल में ये क्या करते रहे? लड़ाई करते रहे। किस सागर को रोम साम्राज्य का हृदय माना जाता है? ये कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया, ऐसा ही उत्तर हो जाएगा। भूमध्य सागर को रोम साम्राज्य का हृदय माना जाता था। यह पश्चिम से पूरब तक, स्पेन से लेकर सीरिया तक फैला हुआ था। नेक्स्ट, रोमन साम्राज्य की उत्तरी एवं दक्षिणी सीमाएं क्या-क्या चीजें बनाती थी? तो देखिए रोम, रोमन साम्राज्य की उत्तरी सीमा राइन तथा डैन्यूब नदी बनाती थी। इसकी दक्षिणी सीमा सहारा नामक रेगिस्तान से बनती थी। तो आपको याद रखना है कि उत्तरी सीमा किससे बन रही है? राइन और डैन्यूब नदी से। और दक्षिणी सीमा पर क्या था? तो वो था सहारा रेगिस्तान। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। रोम साम्राज्य के प्रशासन के लिए किन दो भाषाओं का प्रयोग किया जाता था? करेक्ट आंसर हो जाएगा लातीनी और यूनानी। बहुत पूछा जाता है कौन सी दो भाषाएं हैं जो रोमन साम्राज्य के प्रशासन के लिए चलती थी, तो वो थी लातीनी और यूनानी। रोम साम्राज्य के संबंध में प्रिंसिपेट क्या था? प्रिंसिपेट क्या था? करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रिंसिपेट वह राज्य था जो रोम के अंदर प्रथम सम्राट ऑगस्टस ने 27 ईसा पूर्व में स्थापित किया था।
रोम के सम्राट ऑगस्टस को प्रमुख नागरिक क्यों माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। सही आंसर देखिए होगा, रोम के सम्राट ऑगस्टस को ये दर्शाने के लिए कि वहां निरंकुश सम्राट नहीं है, प्रमुख नागरिक माना जाता था। ऐसा सेनेट को सम्मान प्रदान करने के लिए किया जाता था। किस साम्राज्य की सेना बलात् भर्ती वाली थी, इससे क्या अभिप्राय था? तो देखिए, फारस के राज्य की सेनाएं बलात् भर्ती वाली थी। इसका अर्थ यह था कि राज्य के कुछ वयस्क पुरुषों को अनिवार्य रूप से सैनिक सेवा करनी ही पड़ती थी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए, ये जो वन लाइनर है इससे आपको रोमन साम्राज्य समझने में बहुत ज्यादा आसानी होगी, इसलिए प्लीज वीडियो को पूरा जरूर देखिए और वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिए। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। रोमन साम्राज्य की सेना की दो विशेषताएं बताइए। तो देखिए, पहली तो रोमन की सेना एक व्यावसायिक सेना थी जिसमें प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था। ये आपको याद रखना है, बलात् सेना नहीं थी जो फारस की थी वैसी सेना नहीं थी, ये एक व्यावसायिक सेना थी जिसमें प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था और प्रत्येक सैनिक को कम से कम 25 वर्ष तक सेवा करनी पड़ती थी। ये दो विशेषताएं हैं किसकी? रोमन साम्राज्य के सैनिकों की। रोम के राजनीतिक इतिहास के प्रमुख खिलाड़ी कौन-कौन थे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा राजा या शासक, अभिजात वर्ग और सेना। ये तीन जो थे ये प्रमुख खिलाड़ी थे रोमन साम्राज्य के इतिहास के। गृह युद्ध क्या होता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा गृह युद्ध देश के भीतर दो गुटों में सशस्त्र संघर्ष होता है जिसका उद्देश्य सत्ता हथियाना होता है। रोम के सम्राट ऑगस्टस का शासनकाल किस बात के लिए जाना जाता था? बहुत पूछा जाता है। सही आंसर हो जाएगा रोम के सम्राट ऑगस्टस का शासनकाल शांति के लिए जाना जाता था। इसका कारण ये है कि राज्य में यह शांति लंबे आंतरिक संघर्ष और सैनिक विजयों के बाद आई थी। तो याद रखना है, शांति काल के रूप में जाना जाता था। रोम के निकटवर्ती पूर्व से क्या अभिप्राय है? निकटवर्ती पूर्व से अभिप्राय भूमध्य के बिल्कुल पूर्वी प्रदेश से है। इसमें सीरिया, फिलस्तीन, अरब आदि प्रदेश शामिल थे। नेक्स्ट, दिनारियस क्या था? हेरोड के राज्य में रोम को कितने दिनारियस की आय होती थी? देखिए, दिनारियस रोम का एक चांदी का सिक्का था जिसमें लगभग 4.5 ग्राम शुद्ध चांदी होती थी। ये ये इसका वजन होता था, है ना, 4.5 ग्राम इसका वजन होता था और 91.7% इसमें शुद्ध चांदी होती थी। हेरोड के राज्य से रोम को प्रतिवर्ष चौवन लाख दिनारियस की आय होती थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट। रोम की साम्राज्यिक प्रणाली में बड़े-बड़े शहरों का क्या महत्व था? तो बड़े-बड़े शहर रोम की सामाजिक प्रणाली के मूल अधिकार, मूल आधार थे। इन्हीं शहरों के माध्यम से सरकार ग्रामीण क्षेत्रों पर कर लगाती थी और वसूल करती थी। तो ये आपको याद रखना है। सम्राट गैलिनस ने सत्ता को सेनेटरों के हाथ में जाने से रोकने के लिए क्या पग उठाए? तो गैली, गैलिनस ने नवोदित प्रांतीय शासक वर्ग को सुदृढ़ बनाया। उसने सेनेटरों को सेना की कमान से हटा दिया और उनके द्वारा सेना में सेवा करने पर रोक लगा दी थी। गैलिनस के कार्य भी बहुत पूछे जाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। रोमन साम्राज्य की आधुनिक विशेषता क्या थी?
रोमन साम्राज्य की अपेक्षाकृत अधिक आधुनिक विशेषताओं में यह प्रमुख विशेषता थी कि उस समय समाज में एकल परिवार का चलन था। बहुत पूछा जाता है कि कैसा चलन था, तो एकल परिवार का चलन था। वयस्क पुत्र अपने पिता के परिवार में नहीं रहता था, वयस्क भाई भी ज्यादातर अलग ही रहते थे। तो कैसा परिवार चलता था इनका? एकल परिवार। रोम साम्राज्य के संदर्भ में नगर से क्या अभिप्राय है? नगर एक ऐसी शहरी के, नगर एक ऐसा शहरी केंद्र था जिसमें अपने मजिस्ट्रेट, नगर परिषद, एक निश्चित राज्य क्षेत्र होता था। इसके अधिकार क्षेत्र में कई गांव आते थे। ऐसा हुआ करता था नगर रोम साम्राज्य में। ईरान में सार्वजनिक स्नान का विरोध क्यों हुआ? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ईरान के पुरोहित वर्ग का मानना था कि सार्वजनिक स्नान से जल अपवित्र हो जाता है, इसलिए उन्होंने इसका विरोध किया। नेक्स्ट देखिए, रोम साम्राज्य में शहरी लोगों को उच्च स्तर के मनोरंजन उपलब्ध थे। तो सही उत्तर होगा, रोम के कैलेंडर से पता चलता है कि एक वर्ष में कम से कम 176 दिन थे जब वहां कोई ना कोई मनोरंजन कार्यक्रम अवश्य होता था। तीसरी शताब्दी में ईरान के किस वंश के शासकों तथा जर्मन मूल की किन जनजातियों ने रोम साम्राज्य आक्रमण किया? तो तीसरी शताब्दी में ईरान के शेषानी वंश के शासकों तथा जर्मन मूल के एलम, एलमनाई और फ्रैंक जनजातियों ने रोमन साम्राज्य पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट देखिए, रोमन साम्राज्य की स्त्रियां कहाँ तक आत्मनिर्भर थी? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो रोमन साम्राज्य की स्त्रियों को संपत्ति के स्वामित्व तथा संचालन में व्यापक व्यापक कानूनी अधिकार प्राप्त थे। विवाहित महिला ही अपने पिता की मृत्यु के बाद उसकी संपत्ति की स्वतंत्र मालिक बन जाती थी। तलाक लेना देना भी आसान था, ये आपको याद रखना है। एम्फोरा क्या थे, ये किस क्षेत्र में बनाए जाते थे? तो देखिए एम्फोरा एक प्रकार के मटके एवं कंटेनर होते थे। इनमें शराब, जैतून का तेल एवं अन्य तरल पदार्थों की धुलाई होती थी। ढुलाई यहाँ पे है ना, ढुलाई हो जाएगा, ढुलाई होती थी। ये भूमध्य सागरीय क्षेत्र में बनाए जाते थे। नेक्स्ट देखिए, रोमन साम्राज्य के चार घनी आबादी वाले प्रदेशों के नाम बताएं, दो इटली तथा दो मिस्र के लिए। तो यहाँ पे इटली में कैम्पेनिया तथा सिसली और मिस्र के फैट्यूम और गैलीली, ये क्या थे? घनी आबादी वाले प्रदेश थे रोमन साम्राज्य के। रोम में सबसे बढ़िया अंगूरी शराब तथा गेहूं कहाँ कहाँ से आता था, ये भी पूछा जाता है। सही आंसर हो जाएगा सबसे बढ़िया अंगूरी शराब कैम्पेनिया इटली से तथा गेहूं सिसली इटली और बाइजेकियम ट्यूनीशिया से आता था, ये आपको याद रखना है। ऋतु प्रवास का क्या अर्थ है? तो चरवाहे ऋतुओं के अनुसार चारागाहों की खोज में अपने पशुओं का तथा अपना स्थान बदलते रहते थे, इसे ऋतु प्रवास कहते हैं।
रोमन साम्राज्य में जल शक्ति का बड़े पैमाने पर प्रयोग किस क्षेत्र में और किन कामों के लिए किया जाता था? तो जल शक्ति से सोने और चांदी की खानों की खुदाई की जाती थी और मिलें चलाई जाती थी। इसका भूमध्य सागर क्षेत्र में बड़े पैमाने पर उपयोग किया जाता था। नेक्स्ट, दास प्रजनन से क्या अभिप्राय है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा रोम में दास दंपतियों को अधिक से अधिक बच्चे पैदा करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता था, इसे दास प्रजनन कहा जाता था। इनके बच्चे भी बड़े होकर दास ही बनते थे। नेक्स्ट, वेतन भोगी श्रम, श्रमिकों की तुलना में दास श्रम महँगा क्यों पड़ता था? तो वेतन भोगी श्रमिकों को काम ना होने पर हटाया जा सकता था, परंतु दास श्रमिकों को वर्ष भर रखना पड़ता था और उनका खर्चा उठाना पड़ता था, इसलिए दास श्रम महँगा होता था रोमन साम्राज्य में। फ्रैंकीसेस अथवा सुगंधित राल किस काम आती थी और कैसे प्राप्त की जाती थी? तो सही उत्तर हो जाएगा फ्रैंकीसेस अथवा सुगंधित राल से धूप अगरबत्ती और इत्र बनाया जाता था। इसे बोसपेलिया के पेड़ से प्राप्त किया जाता था। इस पेड़ से रस लेकर उसे सुखा लिया जाता था और राल तैयार हो जाती थी। सबसे उत्कृष्ट किस्म की राल कहाँ से आती थी? ये पूछा गया क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सही आंसर हो जाएगा अरब प्रायद्वीप से। अरब प्रायद्वीप से सबसे अच्छी किस्म की जो राल है वो आती थी। ऐसे दो तरीकों का वर्णन कीजिए जिसकी सहायता से रोम के लोग अपने श्रमिकों पर नियंत्रण रखते थे। तो सही उत्तर होगा श्रमिक मुख्यतः दास होते थे, उन पर नियंत्रण रखने के लिए उन्हें जंजीरों में डालकर रखा जाता था, उन्हें दागा जाता था ताकि भागने और छिपने पर उन्हें पहचाना जा सके। नेक्स्ट, रोमन सेनेटरों तथा नाइट वर्ग में एक समानता और एक असमानता बताइए। तो रोम सेनेटरों की तरह अधिकतर नाइट जमींदार होते थे। सेनेटरों के विपरीत कई नाइट जहाजों के स्वामी, व्यापारी और साहूकार भी होते थे। नेक्स्ट, पूर्ववर्ती रोमन साम्राज्य के किन्हीं चार सामाजिक वर्गों के नाम बताएँ। तो कौन से थे वो? एक तो सेनेटर, अश्वरोही अथवा नाइट वर्ग, जनता का सम्मानीय वर्ग और चौथा वर्ग था दास। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए आपको ये याद रखना है। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कर दीजिए। इतिहासकार टेसिटस के अनुसार रोमन साम्राज्य के कमिनकारू वर्ग में कौन लोग शामिल थे? तो सही आंसर हो जाएगा इस वर्ग में फुअड़ तथा निम्नतर लोग शामिल थे जो सर्कस तथा थिएटर तमाशे देखने के आदी थे। आपको क्या लगता है कि रोमन सरकार ने चांदी में मुद्रा को ढालना क्यों बंद किया? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा चांदी के सिक्के बनाने के लिए चांदी स्पेन की खानों से प्राप्त की जाती थी, परंतु ये खानें समाप्त हो चुकी थी और सरकार के पास इसका भंडार खाली हो गया था, इसलिए रोमन सरकार ने चांदी के सिक्के के स्थान पर सोने के सिक्के चलाए थे।
रोमन साम्राज्य में परवर्ती पुराकाल में होने वाले कोई दो धार्मिक परिवर्तन कौन से थे? तो देखिए, पहला तो था चौथी शताब्दी में सम्राट थियोडोसियस ने ईसाई धर्म को राजधर्म बना लिया और दूसरा है सातवीं शताब्दी में इस्लाम धर्म का उदय। ये दो धार्मिक परिवर्तन परवर्ती पुराकाल रोमन साम्राज्य में देखने को मिला। सम्राट डायोक्लीशियन ने रोमन साम्राज्य के विस्तार को कम क्यों किया? तो सम्राट डायोक्लीशियन ने अनुभव किया कि साम्राज्य के अनेक प्रदेशों पर सामरिक अथवा आर्थिक दृष्टि से कोई महत्व नहीं है, इसलिए उसने इन प्रदेशों को छोड़ दिया। पेपाइरस क्या था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सही आंसर हो जाएगा पेपाइरस सरकंडे का पौधा था तथा पौधा मिस्र की, मिस्र जो नील नदी है उसके किनारे उगता था। इस पौधे के प्रयोग से ही रोमन साम्राज्य में लेखन सामग्री बनाई जाती थी, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए सॉलिडस क्या है? तो सॉलिडस सम्राट कॉन्स्टेंटाइन द्वारा चलाया गया एक सिक्का था या 4.5 ग्राम इसका वजन था और ये शुद्ध सोने से बना होता था। रोमन वासियों की धार्मिक संस्कृति कैसी थी? तो करेक्ट आंसर होगा रोमन वासी अनेक पंथों तथा उपासना पद्धति में विश्वास रखते थे। उन्होंने हजारों मंदिर, मठ, देवालय बना रखे थे। नेक्स्ट देखिए ईसाईकरण से क्या अभिप्राय है? तो उत्तर हो जाएगा जिस प्रक्रिया द्वारा भिन्न भिन्न जन समूहों के बीच ईसाई धर्म को फैलाया गया उसे ईसाईकरण कहते हैं। इस प्रक्रिया से ईसाई धर्म रोम का प्रमुख धर्म बन गया था। रोमोत्तर राज्य या पोस्ट रोमन क्या थे? 540 के दशक में जर्मन मूल के समूहों ने पश्चिमी रोमन साम्राज्य के बड़े-बड़े प्रांतों पर अधिकार कर लिया। इन प्रांतों में उन्हें अपने राज्य स्थापित कर लिए। उन्होंने क्या किया? अपने राज्य स्थापित कर लिए। इन्हें ही रोमोत्तर राज्य या पोस्ट रोमन कहा जाता है। तीन सबसे महत्वपूर्ण रोमोत्तर राज्य कौन-कौन से थे? तो देखिए स्पेन में विसिगोथों का राज्य, गॉल में फ्रैंको का राज्य और इटली में लोवार्डो का राज्य, ये तीनों ही रोमोत्तर राज्य थे। जस्टिनियन द्वारा इटली पर पुनः अधिकार का क्या परिणाम निकला? सही आंसर हो जाएगा जस्टिनियन द्वारा इटली पर पुनः अधिकार से देश छिन्न भिन्न हो गया। इस प्रकार लोम्बार्डो के आक्रमण के लिए मार्ग तैयार हो गया। नेक्स्ट, किस घटना को प्राचीन विश्व इतिहास की सबसे बड़ी राजनीतिक क्रांति कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा अरब प्रदेश से शुरू होने वाले इस्लाम के विस्तार को प्राचीन विश्व इतिहास की सबसे बड़ी राजनीतिक क्रांति कहा जाता है। सेंट ऑगस्टिन या ऑगस्टस कौन थे? तो सेंट ऑगस्टिन 396 ईस्वी से अफ्रीका के हिप्पो नामक नगर के निवासी थे। उन्हें चर्च के बौद्धिक इतिहास में सर्वोच्च स्थान प्राप्त था। नेक्स्ट देखिए, रोमन साम्राज्य में साक्षरता की क्या स्थिति थी? तो उत्तर हो जाएगा रोमन साम्राज्य के भिन्न भागों में साक्षरता दर भिन्न भिन्न थी। सैनिकों, सैनिक अधिकारियों तथा संपदा प्रबंधकों में साक्षरता की दर अपेक्षाकृत अधिक थी। यहीं पर दोस्तों हमारे 50 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर जरूर किया कर दीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा।
आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।